दियारती दोस्तों कल आपसे जो बात्चीत की थी आज उससे थोड़ा आगे की बात आपसे करूँगा आज मेरे साथ एक संकट ये है तो मुझे यहाँ से निकल कर ठाना तक जाना है ठाना में 9 बजे से मेरा व्याक्षान है और यहाँ से ठाना पहुँचने में कम से कम 40-45 मिनट का समय लगता है तो आज आपके बीच में कुछ ज्यादा बात कहने की परिस्थिती में नहीं हूँ कल जितना लंबा व्याक्षान चला था आज का व्याक्षान उसका करीब करीब आदा चलेगा मैं कल के व्याक्षान में आपसे कह रहा था कि आप स्वदेशी अपनाएं और भारत की अर्थ विवस्था को बचाएं भारत की आज़ादी को बचाएं भारत की आज की परिस्थिती से भारत को बाहर निकालने में मदद करें लेकिन एक संकत हमारे देश का ऐसा है कि जादा से जादा स्वदेशी सामान हम अपनाना तो चाहते लेकिन जादा लोग ऐसा कहते हैं कि राजी बाई स्वदेशी सामानों का प्रचार नहीं होता लोगों को मालूम नहीं है, लोगों को माहिती नहीं है कि स्वदेशी सामान क्या है जिसको हम खरीच सके हैं उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि परदेशी कमपनियों के सामानों का बहुत प्रचार होता है परदेशी कमपनियों के सामानों का सबसे ज़्यादा प्रचार होता है टेलिवीजन पर आप सबेरे से लेकर शाम तक किसी दिन एक टेलिवीजन का कोई चैनल खोल कर बैठ जाईए और आपको पता चलेगा कि परदेशी कमपनी के किसी सामान का जाहराथ कम से कम सो बार आएगा खूरे दिन हैं हम चाहते हैं कि हम कोई फिल्म देखें लेकिन सीरियल के बीच में जाहिरात गुसा देते हैं फिल्मों के बीच में जाहिरात गुसा देते हैं पांच मिनट का सीरियल दिखाएंगे उसके बाद पांच मिनट जाहिरात दिखाएंगे दस मिनट तक फिल्म दिखाएंगे उस तो फिर हमारे इस्मृती में वो बैठ जाते हैं और हम कभी जब बाजार में जाते हैं। तिग्रेट मानें सिर्फ विल्ट, तो यह हमारी एक बड़ी भारी कम्जोरी है और यह कम्जोरी हर व्यक्ति में होती है, मेरे अंदर भी है, आपके अंदर भी है, हम पब लोग जिन तरह से बने हैं, हमारा शरीर जिस तरह का है, शरीर का जो ढ़ाचा है शरीर के अंदर बद्धी है तो लगता यही सच है आपने सुना होगा एक पंच पंतर की कहानी एक ब्राम्मर था वो बकरी लेकर जा रहा था जो बकरी लेकर जा रहा था ब्राम्मर तो रास्ते में उसको चार चोर मिले चोरों ने यह योजना बनाई ही कि इसकी बकरी कैसे छीनी जाए तो एक चोर ने कहा कि मैं जैसे कहता हूँ वैसा करो तो एक चोर उस ब्राम्मन के पास गया और उसने कहा कि ये कुट्टे को लेके कहा जा रहे हो तुम तो ब्राम्मन ने कहा ये कुट्टा नहीं है बक्री है अरे उसने कहा तुम्हारा दिमाग खराब हुआ ये कुटा नहीं है ये बकरी है ये बकरी नहीं है ये कुटा है फिर ये कुटा नहीं है बकरी है ये बहस शुरू हो गई उस ब्राम्मन और चोर के बीच में दस मिनत तक वो बहस करने के बाद चोर चला गया उसके थोड़ी देर के बाद ब्राम्मन आगे बला फिर दूसरा च चली फिर वो दूसरा चौर आगे चला गया फिर दस मिनट चला वो ब्राम्मन बकरी को लेके फिर एक तीसरा चौर आया फिर उस तीसरे चौर ने का ये बकरी को लेके का जाते हो तुम तो ब्राम्मन को अपने दिमाग पे शक हो गया कि कहीं सच्मन मैं पागल तो नहीं हूँ मैं समझ रहा हूँ जिसको बकरी सब कहते हैं यह कुटा है एक आदमी ने कहा दो आदमी ने कहा भी तीसरा भी कह रहा है कि यह कुटा है हो सकता है मुझसे कोई गल्टी हो गई हो जब तीसरा चोर उसको ये बोल कर गया कि ये कुट्टा है बकरी नहीं है तो उसके मन में शंका पैदा हो गई कि मैं शायद कहीं भूल कर रहा हूँ अभी जब वो दस मिनिट और आगे बढ़ा तो चौथा चोर आ गया कहने लगा अरे बेवकूफ आदमी ये कुट्टे को लेके तू कहां जाता है इसको यहीं ठेख दे तो ब्रामवन को लगा कि बाद बिलकुल पत्की है मेरा दिमाग खराब हुआ जो मैंने कुट्टे को बकरी समझा और ब्रामवन में वो बकरी ठेख दी और वो चारो चोर उस बकरी को उठा के बाद गए समझने आया क्या मतलब है इस कहानी का इस कहानी का मतलब है कि एक जूट एक बार बोला गया दो बार बोला गया तीन बार बोला गया पिर चार बार जब बोल दिया गया उसको तो सुनने वाले को लगा कि शायद यही सच है अब हमारी मुश्किल क्या है कि टेलिवीजन रोज यही ढंदा करता है सबेरे से शाम तक टेलिवीजन पचास बार जूट बोलेगा सौ बार जूट बोलेगा आपने एक बार सुना फिर दूसरी बार कहा कि कॉल गेट करने से दातों में सलन दूर होती है आपने फिर सुना फिर शाम तक आपने 20 बार सुना कि कॉल गेट करने से सांस की बद्बू दूर होती है दातों की सलन दूर होती है अब आपने अगर एक साल तक लगाता है इसको कि आपको कई तरह से अपना जाहिराथ दिखाती है एक बार तो वो टेलिवीजन पर दिखाएंगे फिर आप अगर अपने घर से बाहर निकलेंगे किसी सरक्ष पर जाएंगे तो वहां बहुत बड़े होर्डिंग पर लिखा होगा सास की बद्बू दातों की सरन कॉलगेट का सुरक्ष चाचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच पिकर लगा हुआ है, पास की बद्बू, दातों की सड़, तो एक ही बात को अपने पांच बार देखा, और पढ़ा, तो ये बात आपको याद हो जाएगी, जब याद हो जाएगी तो आप जब जाएगे दुकान पर तो कहेंगे कॉल गेट दे दो, बस यहीं पर विदेशी क कमपनी का सामान खरीदना बंद करें, और मुझे बहुत खुशी हुई कि सब ने खड़े होकर उसका संकल भी लिया, लेकिन अब हमारी परेशानी यह है, कि परदेशी कमपनी का माल भिखना तब बंद हो, जब टेलिविजन पर परदेशी कमपनीों का जाहिराथ बंद हो, और यह टेलिविजन पर परदेशी कमपनीों का जाहिराथ कैसे बंद हो सकता है, इसके दो रास्ते हैं, एक रास्ता तो यह है, कि हमारे जैसे लोग टेलिविजन के ऊपर मुकदमा करें, केस करें, सुप्रीम कोर्ट में जाएं, हाई कोर्ट में जाएं, और उस मुकदमे मे हम टेलिवीजन को हराएं और उसके बाद ये केस हम जीते हैं उसके बाद ये बंद हो जाएं एक तो रास्ता ये हैं और हम इस रास्ते को अपना रहे हैं इस तमें हम लोग आजाबी बचाओ अंगोलन की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में एक केस लग रहे हैं और हमारे केस का जो आधार है वो ये कि जितने जाहिरात आते हैं टेलिवीजन पर सब जूटे एक भी जाहिरात सही नहीं होता और बार बार जाहिरात में जो जूट दिखाया जाता है उसी जूट को देख देख कर लोगों का दिमाग खराब होता है और लोग परदेशी माल खरीच कर लाते हैं तो हमने केस किया हुआ है इसके अलावा टेलिविजन पर जितने जाहिरात आते हैं उनमें जूट के अलावा बहुत सारी उल्टी सीजी बातें भी बताते हैं जो विग्यान के बिल्कुल उल्टी है जो हमारे सबसे से बिल्कुल उल्टी है तो विग्यानिक टाके उल्टा पर चार भी टेलिविजन करते हैं और ऐसे करकर के चार पांच आधार पर हम लोगों ने मुकदमा किया है पहले मुकदमा हमने किया था दिल्ली की लोर कोट में इसली अधालत में जिला अधालत में वहां हम जीत गए पिर उसके वाद हाई कोट में गया वहां भी हम जीत गए अभी सुप्रीम कोट में चल रहा है यह मुकदमा अगर हम जीत जाएंगे तो सारे तीवी चैनलों पर जाहिरात आना बंद हो जाएंगे ये तो एक रास्ता है लेकिन हम हार भी सकते क्योंकि जिन परदेशी कमपनियों के खिलाफ हमने मुकदमा किया है उनके पास करोडों करोडों रुपई की संपत्ती और हमारे पास इतना भी पैसा नहीं है कि हम हमारे वकील को फीज दे सके हमारा वकील मुफत में लड़ता हो क्याता है राजी बाइ आप ये अपने लिए थोड़ी लग रहे आप तो देश के लिए लग रहे तो मैं आप जक्त ne नहीं लेता तो हमारे पास सच में है भी नहीं उसको देने के लिए थी तो हमारा वकील को मुफत का है, फोकट का है और परदेशी कमपनियों ने तो लाखों लाखों रुपिया दे कर वकील किये और हिंदुस्तान के एक-एक से बड़े वकील को उनोंने कोर्ट में ख़ड़ा किया तो जरूरी नहीं कि हम जीती जाएं, हार भी सकते तो आप पूझेंगे राजी भाई फिर क्या करें तो एक दूसरा रास्ता भी है दूसरा रास्ता क्या है आखिरकार हम मुकदमा जो कर रहे हैं और इस मुकदमे में हम कल को जीतेंगे तो निकलेगा नतीजा यही ना कि टेलिविजन पर जाहिरात आना बंद हो जाएगा मान दीजे यह मुकदमा ना भी हो तो भी टेलिविजन का जाहिरात बंद हो सकता आप पूझेंगे वो कैसे आपके घर में जो टेलिविजन का स्विच है उसको ओफ कर दीजे, बंद हो गया समझने आया? इसके लिए सुप्रीम गोट जाने की क्या ज़रूरत है? तो यह जो दूसरा रास्ता है, यह बहुत आसान है क्योंकि इसका कंट्रोल हमारे हाथ में है हम चाहें तो टेलिविजन का स्विच आफ कर सकते हैं हम चाहें तो टेलिविजन का फ्लग निकाल सकते हैं हम चाहें तो अपने घर का केबल कनेक्शन काट सकते हम चाहें तो टीवी का तार काट सकते हमको कोई रोकने वाला है क्या? अपने घर का टीवी का तार काटे हैं कोई रोकने आएगा क्या आपको? अपने रिमोट कंट्रोल से टीवी का स्विच आफ करें कोई मना करने आएगा आपको तो ये तो बहुत आसान काम है तो इसको कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते कर सकते हैं अरे तो तेजी दो बोलिए अब ये क्यों करें ये काम ये भी समझ लीजे मैंने आपको कहा कि टेलिवीजन पे जब जाहिरात आए तो टीवी का स्विच आफ करें क्यों क्यों कि ये टेलिवीजन जाहिरात नहीं दिखाता जूट बोलना दिखाता और ये टेलिवीजन जाहिरात के माद्यम से लगाता जूट बोलता रहता कितना बला बला जूट बोलता है तेलिवीजन मैं आपको एक उधारण देता हूँ तेलिवीजन पे एक जायरा ताता उसमें कहते हैं लाइफ बॉय है जहाँ अभी ले बताओ तुम लोग कि अगर तंदुरुस्ती लाइफ बॉय से आती है तो बोजन क्यों करते हो ऐसा करो कल से बोजन करना बंग और एक एक लाइफ बॉय खरीदो और दिन में दददस बार लगाओ तंदुरुस्ती बनेगी नंग बनेगी तो तो तुरिये टीवी कैसे कहता है तंदुरुस्ती है वहाँ लाइफ बॉय है जहाँ जूट है ना अचा पिर एक दूसरी बात सुनो पेलिवीजन क्या कहता है एक खिलाडी है वो फुटबॉल खेलना नहीं जानता जब लाइफ बॉय लगाके फुटबॉल खेलने जाता है तो चेंपियन हो जाता अभी तुम लोग मुझे एक बात बताओ कि अगर लाइफ बॉय लगाने से खिलाडी चेंपियन होता तो भारत की फुटबॉल टीम अभी क्यों नहीं खेली विशुकप हुआ था अभी फ्रांस में विशुकप हुआ था फ्रांस नाम के देश में फुटबॉल का विशुकप हुआ था उस विशुकप में भारत ही नहीं खेला बाकी सब खेले चीन खेला, जापान खेला, जर्मनी खेला, अमरीका खेला, स्वीडन खेला, केमरून खेला तुमको मालूम है केमरून कितना बड़ा देश है ये जो गुबंडी गाउं है न इसका आधा तुमारे गाउं का आधा है एक देश उसका नाम है केमरून वो खेला फुटबॉल के नेच में और हम 98 करोड की आवादी वाले खेले ही नहीं क्यों नहीं खेले? लाइफ बॉई नहीं था अगर हर खिलाडी को एक एक लाइफ बॉई दिया होता तो चेंपियन तो हम ही बन जाते बनते के नहीं? बन जाते? तो ये टीवी जूट बोलता है अभी मैं एक तीसरा उदारन देता हूँ तीवी देखो कितना जूट बोलता है तीवी कहता है लाइफ बॉई मैल में छुपे कितानों को धो डालता तीवी कभी ये नहीं कहता कि लाइफ बॉई मैल में छुपे कितानों को मारता है हमेशा कहता है धो डालता इसका मतलब क्या है? जो कितानों मैल में छुप गए हैं इनको धो पोचकर और तंदुरुस्त बनाता अभी तुमको मैं एक माहिती देना चाहता कि यूरोप के देशों में लाइफ बॉय बिक्ता है खासकर हॉलेंड में काफी बिक्ता लेकिन वहां लाइफ बॉय को कहते हैं कार्मोलिक सोग और उस पर अंग्रेजी में लिखा होता है अनली फॉर डॉंग समझ में आया मैंने क्या बोला लाइफ बॉय ऐसा साबुन है जिससे यूरोप में सिर्फ कुटे नहाते हैं अभी उस साबुन ते तुम नहा रहे हो अगर नहा रहे हो तो सोच लो क्या हो रहे हो तुम यह तो कुटों के नाने वाला साबुन है इससे हमको नाना चाहिए तो इसलिए लाइफ बॉय भी बन करो और टीवी का जाहरा भी बन करो देखा तुमने टीवी कितना पागल बनाता कितना जूट बोलता और ये बास Life Boy है जहां तंदुरुस्ती है वहां पिछले 50 साल से बोल रहा है टीवी तीवी बोलता था अभी 14-15 साल से तो उसके पहले ये जाहरा सिनेमा में आता था उसके पहले ये जाहरा तख़वार में आता था पत्रिकाहों में आता था इसलिए मैंने तुमको कहा कि टीवी तो बहुत जूट बोलता है तो ये जूट बोलने वाला टीवी इसको देखना से ही है हमको तो ये कहा गया है कि जूट कभी देखो मत तो टेलिविजन तो जूट ही दिखा रहा पैसे मैं तुमको एक दूसरा उधारन देता हूँ टेलीविजन देखो कितना जूट बोलता है टेलीविजन में जाहरात आता है कॉमपलॉन का उसमें एक छोटा सा बच्चा कहता है I'm a कॉमपलॉन बोई कहता है फिर एक छोटी सी बच्ची कहती है I am a complon girl अब इसका मतलब समझो I am a complon boy मने मैं complon का लड़का हूँ फिर वो बेटी कह रही है मैं complon की लड़की हूँ अभी तुमको मालू मैं complon क्या है complon है तिन का डिबबा अभी ये बताओ तिन के डिबबा के लड़का लड़की हो सकते ऐसा तुमने कभी देखा है दुनिया में कहीं सुना है तुमने तो ये TV में कहां से आ गया जूट है न तो जूट देखना चाहिए तो TV देखना चाहिए कमकर नहीं देखेगा आत उठाओ जरा शाबाज बट जाओ ये TV फिर्व जूट दिखाता है जूट की अलावा कुछ दिखाता ले ऐसे मैं तुमको एक तीस रावधारण देता हूँ तीजी में एक जायरात आता है उसमें दिखाते हैं एक पेन है उसका नाम है राटो मैक क्या कहते हैं लिख से लिख से अरे वाँ ऐसा भी पेन आता है दुनिया ने जिससे लिख से लिख से सब हो जाए एक पेन आता है दुनिया में तो यह जूट है के नहीं तो जूट देखना चाहिए ऐसे देखो टीवी पर जायरात आता है उसमें दिखाते हैं फेर एन लवली क्या कहता है घोरे पन की क्रीम अभी तीवी रोज कहता है अभी तुम लोग मुझे यह बताओ कि अगर अगर सेरन लवली लगाके सब गोरे हो जाते तो दक्षन भारत में तो कोई काला नहीं होना चाहिए अभी सब ऐसा हो सकता है सेरन लवली लगाके गोरे हो सकते हैं सब तो दुरिया गलत है कि नहीं तो गलत बात देखनी चाहिए तो इसलिए टीवी देखना बन करोगे इसलिए भी टीवी देखना बन कि उससे भी बरबर जूट दिखाता है ये टीवी टीवी में क्या-क्या जूट दिखाते है टीवी में एक जायरात आता है वो कॉल गेट का कॉल गेट के जायरात में क्या दिखाते हैं दो पती पती साथ साथ चलते थोड़ी एर के बाद पती मूँ फेर लेती किस से? अपने पती से क्या बोलती है? कैसे कहूं इनकी सांस में बद्बू आती उसकी सहीली कहती है सास में बद्बू चल मेरे साथ जोनों डॉक्टर के पास जाते हैं डॉक्टर साथ जाते हैं कॉल्गेट का सुरक्षा चक्र तो अपनाया नहीं सास में बद्बू तो आएगी तो उनकी पत्नी कॉल्गेट खरीद लाती है अपने पती को कहती है कॉल्गेट घसो तो पती महुद है कॉल्गेट घसते है कॉल्गेट करने के बाद दिखाते हैं पती के नजदीक पत्नी आ जाती है और नीचे एक लाइन लिखते हैं दूर यहां नजदीकियां बने जानते हैं उसका मतलब क्या इसका मतलब दो पती पत्वी अगर कॉल्गेट नहीं करेंगे तो बहुत दूर दूर रहेंगे कॉल्गेट करेंगे तब ही नजबी काएंगे अब इससे वड़ा पागलपन है दुनिया में बारती ये संस्कृती में कहते हैं पती-पती का रिष्टा परसपर प्रेम परसपर विश्वास परसपर सद्भाव पे टिका होता ये टेलिविजन कहता है नहीं कॉल्गेट पेस्ट पे टिका हुआ इसलिए तुम जिसको टेलिविजन कहते हो उसको मैं इडियक बॉक्स चेथ और कभी-कभी ये इतना इडियोसिटी दिखाता है टेलिविजन टेलिविजन में एक जायरात आता है चिकलेट की गोलियों का अब उसमें क्या दिखाते हैं एक लड़का है दिखने में बहुती गंदा मोटा ताजी एकदम शकल से बहुती बेवकूप वो चिकलेट की गोलियां लेके आता है और एक बहुत सुन्दर सी लड़की को वो गोलियां दे लेता है उसके बाद लड़की उसके पीचे पीचे चल देती इसका मतलब तमस्त्य हो भारत की सुन्दर लड़कियां इतनी फालतु है क्या जो चिकलेट की गोली पर किसी के भी पीसे चल दाए तुमको मालूँ है इस से बड़ा महिलाओं का कोई दूसरा अपमान नहीं है यह रोज टेलिजिजन हमारे देश में इसी तरह की उल्टी उल्टी बाते दिखाता तो मैंने तुमको पहले कहा कि इसलिए टीवी नहीं देखना चाहिए क्योंकि यह सब जूट दिखाता है कुछ बच्चे ऐसा कहते है राजी बाई आपकी बात हमने मान ली अभी हम टीवी में जायराब तो नहीं देखेंगे लेकिन कुछ बच्चे कहते हैं उसमें चित्रहार तो आता है वो तो देखेंगे या तो उसमें फिलिप टॉप्टेन आता है वो तो देखेंगे अभी कॉलगेट टॉप्टेन आता है वो तो देखेंगे या ऐसे ही गीत आता है चीज बड़ी है मस्त मस्त या ऐसे ही एक फाल्टू का गीत आता है आती है क्या खंडाला अभी तुम लोग मुझे ये बताओ कि ऐसे घटिया घटिया गीत फाल्टू के गीत देखने चाहिए और ये फाल्टू के गीत ऐसे हैं जिनका कोई मतलब नहीं है एक-एक से ऐसे ऐसे फाल्टू के गीत लिखते हैं हिंदुस्तान में और उनको सिनेवा में भर-भर के दिखाते हैं जिसका कोई मतलब नहीं है और ये सब गंदे गंदे गीत गंदे गाने देख देख कर हम लोग फिर उसी को गाते हैं फिर उसी तरह का शरित्र हमारा दीरे दीरे बनता चला जाता है तुमको मालूम है बगत सिंग कौन सा गीत गाता था बगत सिंग आता था मेरा रंग दे बसंती शोला किस विद्यार्थी को ये गीत पूरा आता है किसी को नहीं आता और अभी मैं पूछू आती है क्या खंडाला किसको आता है देखो कितने हाथ उठा दिये मेरा रंग्दे वसंती चोला किसी को नहीं आता जो आना चाहिए गीत वो नहीं आता और जो नहीं आना चाहिए वो हम सब जानते हैं हमारा दिमाग खराब हो रहा है इसलिए मेरा तुमसे दूसरा भी निवेदन है ये पॉल्टू के गटिया गटिया गीट देखने बन करो तुमको मैं एक बहुत मारमिक बात पूछना चाहता हूं मानलो तुमारी माताजी तुमारे साथ बैठी है और टेली वीजन पे गीत आता है चोली के तीछे क्या है अपनी मा के साथ बैठ कर ये गीत देख सकते हो मानलो तुमारे साथ तुमारे पिताजी बैठे है और गीत आता है चीज बड़ी है मस मस देख सकते हो उतने पिताजी के साथ बैठ कर मालनो तुमारी बड़ी बहन तुमारे साथ बैठी है और गीत आता है आती है क्या खंडाला देख सकते हो तो जो गीत हम हमारी मा के साथ नहीं देख सकते जो गीत हम हमारे पिताजी के साथ नहीं देख सकते जो गीत हम हमारी बेहन के साथ बैठकर नहीं देख सकते वो गीत T.V. पे क्यों देखें समझने आया इसलिए चित्रहार देखना बंद करोगे Phillip Top 10 बंद करोगे देखना कौन-कौन बंद करेगा हाथ उठाओ अभी हाथ नीचे कर अभी एक तीसरी बात और समझाता हूँ कुछ बच्चे ऐसा बोलते हैं कि राजी भाई आपकी बात समझने आई अभी हम चित्रहार नहीं देखेंगे ये फाल तुके गीत नहीं देखेंगे लेकिन कुछ बच्चे कहते हैं उसमें अच्छे अच्छे सीरियल तो आते हैं अभी क्या सीरियल आते हैं शांती है, स्वाब इमान है तारा है, बनेगी अपनी बात हम पाँच, अमानत सब सीरियल फाल तुके एक भी सीरियल ऐसा नहीं है जिसमें कुछ भी काईदे की बात आती है वेको हर एक सीरियल में क्या आता है पती-पती के जगडे बाप-बेटे के जगडे परोसियों के आपस में जगडे भाई-बेहन के जगडे मा-बेटे के जगडे मा-बेटी के जगडे बाप बेटी के जगड़े, बाप बेटे के जगड़े, बिजनिस पार्टनर के आपस में जगड़े, कोई किसी को मरवा रहा है, कोई किसी के घर में चोरी करवा रहा है, कोई किसी के घर में डकेती दलवा रहा है, कोई किसी के लिए सुपारी दे रहा है, कोई किसी के लिए है यह एक सीरियल मैं आया कि एदि हैजेश करने दिखाने शहीं कि कुछ पना बहुत प्रफूरी किन थिखान जिने किया है लिए सहां इम्हों कुछा, कशुछं CB स्वापिमान के सीरियल में में जिस सारे के रिखले आते हैं, वैसे तुम्हारे घर में होते हैं कभी, स्वाजमान में जिसकर है के मम्मी पपा दिखाते हैं वैसे तुम्हारे है, स्वाजमान में जिसकर है के भाई भेन आते हैं वैसे तुम्हारे है, तो तुर क्यों देखना चाहिए ये, देखना चाहिए, ये तो देखने लाइक नहीं ह और ऐसे सब सीरियल फाल चुके और हर एक सीरियल में क्या दिखाएंगे किसी की पती किसी के साथ भाग गई किसी का पती किसी के साथ भाग गया किसी का प्रेमी किसी के चक्कर में फच गया किसी की प्रेमी का किसी के चक्कर में फच गई यही सब उल्टी सीदी बाते यही अभी आत्मी चुकर। लेकिन जैसे ही दस मिनित शंकर जी पारवती का किस्ता आएगा बीच में गुसाएंगे कॉल गेट का जाहराथ फिर गुसाएंगे पैपसोडेंट का जाहराथ फिर गुसाएंगे जाहराथ तो पांच मिनित हम जाहराथ देख से रहेंगे हम भूल जाएंगे क्या किस्ता आया और सीरियल खदम होने के बाद अगर मैं पूछूँ कि तुमने क्या देखा तो तुमको मालूम नहीं क्या देखा किसी को याद नहीं होता कि हमने ये देखा क्यों नहीं याद होता क्योंकि बार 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 जो जाहिरात उन्होंने दिखा दिया हमको उस जाहरात के कारण हमको तीवी का कोई किस्ता यादी नहीं रहता तो क्या फाइदा देखने से ते ऐसे ही कुछ बच्चे कहते हैं राजी बाई उसमें शक्तिमान भी तो आता है अभी देखो शक्तिमान ऐसा सीरियल है जो पूरी दुनिया में सबसे फालतू अभी तुम मुझे ये बताओ कि शक्तिमान नाम के सीरियल में जो शक्तिमान है वैसा तुमारे महले में है तुमारे गली में है तुमारे गाओं में है तुमारे देश में है तो तुर टीवी में कहा से आया ये शक्तिमान टीवी में कहा से आ गया हमारे देश में नहीं, हमारे गली में नहीं, हमारे महले में नहीं, हमारे गाउं में नहीं तो सीवी में कहा से आया सब हम बगर जूट है एक भी सच नहीं है लेकिन हमारी तकलीष क्या है कि हम यही जूट बार-बार देखते हैं बार-बार देखते हैं तो फिर पागल हो जाते हैं तुमको मैं एक तच्चा किस्पा बताना चाहता हूँ शक्तिमान देख देखकर हिंदुस्तान के बच्चे पागल हो रहे हैं मैं तुमको एक लड़के की कहानी सुनाता बोपाल नाम का एक शहर है मध्यप्रदेश में उस बोपाल नाम के शहर के बाजू में एक गाउं है उस गाउं का नाम है सिहोर वहाँ एक 15 साल का लड़का रहता था और वो शक्तिमान देखकर पागल हो गया वो बार बार शक्तिमान देखता था एक दिन उस लड़के को ऐसा लगा कि ये शक्तिमान ऐसा आदमी है जब भी कोई संकट में फंच जाता है तो उसको बचाने के लिए शक्तिमान आता है तो एज दिन उस लड़के ने क्या किया उसके माँ और पिताजी दोनों गाओं गए थे सबजी खरीदने के लिए लड़के ने घर का दरवाजा बंद किया और अंदर से ताला लगा दिया रसोई घर में गया रसोई घर में से केरोसिन ओइल लेके आया रौकेल लेके आया और उसने अपने पूरे शरीर पर डाल लिया उसके बाद दियासलाई से उसने आग लगाई अपने कपड़ों में फिर वो जलने लगा जब वो जलने लगा तो उसने चिलाना शुरू किया शक्तिमान आओ मुझे बचाओ शक्तिमान आओ मुझे बचाओ अभी शक्तिमान कहीं होता तो आता देर घंटे तरफ सरफ कर वो बच्चा जल कर मर गया जब तक उसके माबाप वापस लोते तक तक वो जल कर मर चुका था अभी सोचो के शक्तिमान से कितना पागल बनते हैं बच्चे ऐसे ही मैं चंद्रपुर नाम के एक गाउ में गया था महराश्चु में विदर्व में एक गाउ है चंद्रपुर छोटा सा जिला है वहाँ में एक विद्यार्थी से मिला उसकी उम्र है ग्यारे वर्ष और वो भी सक्तिमान देखकर पागल हुआ कैसे पागल हुआ वो ग्यारे वर्ष का जो विद्यार्थी है बार-बार शक्तिमान देखता था बार-बार शक्तिमान देखता था एक दिन उसको इतनी उत्तेजना आई कि वो अपनी छट पर चड़ गया और जैसे शक्तिमान कूदता है गोल-गोल घूमते हुए वैसे कूद गया अभी सड़क पे गिरा उसके दोनों पैर तूट गए मैं जब उससे मिलने गया तो वो उसके दोनों पैर में प्लास्टर लगा हुआ था जो डॉक्तर उसका इलाज कर रहा था मैंने उससे पूछा कि ये ठीक होगा क्या डॉक्तर ने का राजी भाई कोई उम्मीद नहीं है इसके दोनों पैर हमेशा के लिए खराब हो गए चोट इतनी गहरी लगी है कि इसको पैरनिसिस हो गया है अब इसके पैर ठीक नहीं हो पाएंगे तो पूरे जिंदगी के लिए वो लड़का शक्तिमान के शक्कर में बरबाद हो गया जब मैं उसके घर में गया तो उसकी मा रोती थी उसका बाप भी रोता था और मेरे सामने दोनों माबाप रोते थे और ये बोलते थे राजी भाई अभी क्या बताएं हमारा तो ये अकेला बेटा था और इसकी भी जिंदगी बेकार हो गई तो दोनों माबाप को मैंने डाटते हुए कहा कि तुमने जब अपने घर में टीवी खरीदा था और केबल कनेक्शन लगाया था तब ये ध्यान नहीं आया तुमको कि हमारा एक छोटा सा बेटा है वो बरबाद भी हो सकता अब क्यों रोते हो तो उसकी माने कार होते रोते गराजी भाई अभी हम इसलिए रोते हैं कि आप तो पूरे देश में गूमते हैं आप एक काम करिएगा कि मेरे बेटे के साथ जो घटना हुई है वो बात आप सब बच्चों को बताईएगा ताकि कोई भी बच्चा शक्तिमान ना देखे तो देखोगे शक्तिमान अभी मैं तुमको एक और सच्चा किस्ता बताता हूँ कि टेलिविजन देखकर किस तरह से बच्चे पागल होते हैं पिछले साल एहमदाबाद शहर में एक साथ साल की बच्ची थी वो टीवी का जायराद देख देखकर कितनी पागल हुई उस बच्ची का एक भाई था उसकी उम्र की देड़ साल की तो उस देड़ साल के भाई को उस ताथ साल की लड़की ने एक दिल वाशिंग मशीन में डाल दिया क्यों डाल दिया उस लड़की को ऐसा लगता था कि वाशिंग मशीन में कोई भी चीज डालो धुलकर साफ हो जाती है तो उसका बाद जो भाई था देर साल का वो थोड़ा काले रंका था इसलिए उसने उसको वाशिंग मशीन में डाल दिया और उसने उसका बटन चला दिया और उसके बाद वो देर साल का बच्चा मर गया अभी सोचो कैसे पागल होते हैं बच्चा मैं तुमको मेरे शहर की एक घचना बताता हूँ मैं जिस इलहाबाद नाम के शहर में रहता हूँ वहाँ एक मेरे पडोशी का बेटा जिसकी उम्र थी मुश्किल से पांस साले पांस साल एक दिन वो भी पागल हो गया टीवी देख देख कर कैसे पागल हुआ वो पांस साले पांस साल का बच्चा था रोज तीवी देखता था दो गंटे तीन गंटे चार गंटे पांच गंटे रोज तीवी देखता एक दिन उस बच्चे को ऐसा लगा कि टीवी में जो कुछ दिखाते हैं वो तब सच होता तो उसमें क्या किया एक दिन वो अपनी छट पे चढ़ गया और उसने अपने पहर में रस्टी बांदी और छट पर से वो उल्टा कूद गया एक थम्टप का जाहिरा पाता था उसमें एक बच्चे को दिखाते थे कि वो रस्टी बांद कर उल्टा कूद था अभी वो सड़क पे गिरा उसका सिर्फटा और वो मर गया ऐसे बच्चे पागल होते हैं टीवी देखकर और सिर्फ भारत में ही नहीं अमरीका में भी बच्चे टीवी देखकर पागल होते हैं भारत में कम अमरीका में ज़्यादा पागल होते हैं अमरीका में पिछले 35 वर्षों में तीवी देख देखकर दो करोड बच्चे पागल हो गए और अमरीका में जो बच्चे पागल होते हैं उनकी तो तुम सोच भी नहीं सकते अभी तीन महीने पहले अमरीका की जो राजधानी है उसका नाम है वाशिंग अटन डी सी वहाँ एक दुरगटना हुई एक प्राइमरी स्कूल में दो विद्यार्थियों ने जिनकी उम्र थी 11 साल और 13 साल अपने ही स्कूल के 5 विद्यार्थियों का मर्डर कर दिया राइफल से और अध्याफक उनको बचाने के लिए आया तो अध्याफक को भी गोली मार दिया उन बच्चों अभी 11 साल का लड़का और 13 साल का लड़का अमरीका में मर्डर कर था पुलिस में उन दोनों विद्यार्थियों को पकड़ा फिर पुलिस में उन से पूछा कि तुमने ये मर्डर क्यों किया तो उन दोनों बच्चों ने का कि हम तो रोग सीवी पहसे ही मर्डर होते हुए देखते हैं तो हम न तो वहाँ से सीखा और कर दिया अभी वो दुर्गचनाय भारत नदी शुरू हो गई एक दिन ठाने में ठाने का नाम सुना वो ठाने में एक 13 साल का विद्यार थी और एक शाइद 14-15 साल का विद्यार थी उन्होंने अपने घर में काम करने के लिए आने वाली नौकरानी को जिन्दा जला दिया यही ठाने में हुआ और वो लड़की जिसको जिन्दा जलाया उसकी उमर थी 17 साल दोनों ने उसके हाथ फकड़ लिये फिर केरोसिन ओयल डाल दिया फिर आग लगा दी वो लड़की जलकर मर गई उन दोनों विद्यारतियों को भी पुलिस ने पकड़ा पुलिस में पूछा तुमने क्यों जलाया दोनों लड़कों ने का कि हम तो सिनेमा में ऐसा ही देखते हैं बार बार तो हमने जला दिया फिर यही पर उल्हास नगर नाम का एक छोटा सा गाओ है उस उल्हास नगर में टीवी देख देखकर एक लड़का तो इतना पागल हुआ कि उसने अपनी सगी बहन और बहन के पती दोनों का मरडर कर दिया बरे भीड बरे चौराहे पर और उस लड़के को भी जब पुलिस पकड़ के ले गई तो लड़के ने का कि मैं इतना उस्तेजित हो गया था दो-तीन दिन से लगाता है और वो कोई ऐसी फिल्म देख रहा था जिसमें मरडर करनें दिखाते थे तो उसके दिमास में इतना बैठ गया था मरडर करने की बाद कि फिर उसको होश नहीं रहा और उसमें अपनी सगी बहन और बहन के पती का मरडर कर दिया पुलिस स्टेशन के सामने मैं ऐसे यह तुमको और सची गटना बताता हूँ एक बार मैं सांगली गया सांगली महराश्र में ही है पश्चिम महराश्र में है कोलापुर जिले का एक छोटा सा गाउ है शायद सांगली अब खुद भी जिला बन गया होगा उस सांगली में क्या हुआ कि एक सत्रे साल की लड़की थी उसका नाम था अम्रता देश पांडे उसको एक चौबीस साल की लड़के में अठारे बार चाकू मारा पेट में और बस इस सेंड पर और बस इस सेंड पर चाकू मारते हुए हजारों लोगों ने देखा लेकिन सब इतने नपुनसक और कायर थे कि उस लड़के को पकड़ने की हिम्मत किसी में नहीं हुई और वो चाकू मार के भाग गया एक भाई को मैंने पूछा जब मैं सांग ली गया जो उस अमें घचना को देख रहा था मैंने का वो लड़का चाकू मार रहा था और तुम लोगों में किसी के मन में इतनी भी दया नहीं आई कि वो अकेली लड़की को बचाओ तो जो भाई ने मुझे जवाब दिया वो मेरे लिए बहुत शौकिंग था उसने का राजीब भाई टेलिवीजन पर रोज चाकू मारते हुए हम देखते हैं सिनेमा में रोज चाकू मारते हुए हम देखते हैं तो बारबार यह चाकू मारते हुए जब हम देखते हैं, तो हमारे मन से चाकू मारने वाले के प्रती घरना ककम हो जाती है, तो हम पकड़े क्यों उसको उस enslaved? उस दिन मुझे समझ में आया कि बारबार जब हम हिंता देखते हैं, बार बार जब हम वाइलेंस देखते हैं टेलिविजन पर वो चाहे गोली मारने की हो चाहे साकू मारने की हो चाहे किसी की हत्या करने की हो चाहे किसी को उपर से पटकने की हो यह बार बार की जो वाइलेंस है बार बार की जो हत्या है या बार बार के हस्या के जो द्रक्षे हैं ये हमारे मन से दया खतम कर देते हैं करुणा खतम कर देते हैं प्रेम खतम कर देते हैं फिर असली जीवन में अगर ये दुरगटना हो जाए तो हमको कोई तकलीफ नहीं होती हम बाजी से बचकर निकल कर चले जाते किसी की डेट बॉडी फड़ी हुई हो हम बाजू से बचकर निकल कर चले गाएंगे ये सोचते हुए अरे कौन सिर्दर देगा क्योंकि बार बार डेट बॉडी देखना हमारी आदत बन गई है टीवी के माध्यम से और तिरे माध्यम से जब आदमी के मन से दया खतम हो जाती है करोणा खतम हो जाती है प्रेम खतम हो जाता है तो वो आदमी नहीं रहता जानवर हो जाता है अभी तुम मुझे ये बताओ कि तुम को इंसान बनना है या जानवर तो फिर टीवी देखोगे सिनेमा देखोगे हाथ उठा दो अब की बार हम में से कोई भी टीवी नहीं देखेगा सिनेमा नहीं देखेगा क्योंकि ये टीवी और सिनेमा देखने से ना तो हमारे जीवन का कोई फाइदा हो रहा है ना हमारे जीवन में कोई भला हो रहा नुक्सान जादा से जादा हो रहा है फाइदा इसका बिलकुल नहीं हो रहा है और मैं तुमको एक बहुत गंबीर बात बताना चाहता हूँ कि ये टेलीविजन दुनिया की सबसे खराब मशीन है और ये मैं बोलता हूँ मेरी पूरी इंजिनिरिंग की पढ़ाई इसी टेलीविजन में हुई है उसके बावजूर मैं कहता हूँ कि इस दुनिया की सबसे खराब टेक्नोलोजी क्यों? तुमको एक बहुत गंबीर बात मैं समझाना चाहता हूँ अगर समझ में आ जाए कि जितनी देर हम बैठकर टेलीविजन देखते हैं उतनी देर हमारा दिमाग बंद रहता है हम कुछ सोच नहीं पाते हम कुछ सोच नहीं सकते दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जिसको करते हुए हमारा दिमाग बंद रहता हूँ हम जब सो जाते हैं तब भी दिमाग चालू रहता है और सोते समझ जब दिमाग चालू रहता है तो उसी में फिर सपने आते दुनिया में ऐसा कोई आदमी नहीं है जो सपना ना देखता हो हर यक्ती सपना देखता है इसका मतलब सोते हुए भी हमारा दिमाग चालू रहता है लेकिन टेलिविजन देखते हुए दिमाग बंद रहता है हम पुस्तक पढ़ें पुस्तक पढ़ते हुए हम सोच सकते हैं कलपना कर सकते हैं जैसे उधारन के लिए मान लो तुम कोई कहानी की पुस्तक पढ़ो और एक कहानी पढ़ो कहानी ऐसी होगी एक राजा था एक राणी थी अब जैसे ही तुमने पढ़ा के एक राजा था एक राणी थी सुरंट तुमारे दिमाख में कलपना आएगी राजा कैसा था राणी कैसी थी, राजा का महल कैसा था, राणी का महल कैसा था, वो रहते कैसे थे ये सारी कल्पना एक शोर में आ जाती है मन में जब हम एक सेंटेंस पढ़ते हैं एक राजा था एक राणी थी लेकिन जब टेलिविजन देखते हैं तो ये सब कल्पना गायब हो जाती है ये कल्पना का आना और गायब होना दिमाग के चिंतन के साथ जुड़ा हुआ है अगर हमारा दिमाग सोचता रहेगा चिंतन करता रहेगा तो कल्पना आती रहेगी अगर दिमाग ने सोचना बंद किया, चिंतन करना बंद किया तो कोई कलपना नहीं आता सकती दुनिया में जिस व्यक्ति का दिमाग सोच नहीं पाता, चिंतन नहीं कर पाता उसी को पागल कहते हैं तुमको मालूगा मेडिकल साइंस में पागल की परिभाशा क्या है? पागल की परिभाशा माने वो व्यक्ति जो सोच नहीं सकता विचार नहीं कर सकता जिसके दिमाग का चिंतन बंद हो जाता है वो ही पागल होता है तो जितनी देर हम TV देखते हैं हम खुद पागल होते क्योंकि हम सोच नहीं पाते क्योंकि हम चिंतन नहीं कर पाते हैं और ये सोचना और चिंतन करना जो हमारा बंद हो रहा है यही सबसे बड़ा खत्रा है और मैं तुमको इससे भी जादा गहरी एक बात बताना चाहता हूं कि हमारे दिमास में एक हाइपो थेलेमस नाम की चीज होती है और हाइपो थेलेमस के पास एक मैडूला नाम का पोर्शन होता जब हम टीवी देखते हैं तो उस तमें ये हाइपो थेलेमस और मैडूला दोनों काम करना बंद कर देते हैं अब मैं तुमको एक दूसरी बात बताता हूं कि शरीर का कोई भी हिस्ता अगर हम उससे काम नहीं करवाएंगे और उससे काम नहीं लेंगे थोले दिन तुम उसको ऐसे ही रहने दो उस हिस्से में या तो सूजन आ जाएगी या वो काम करना बंद कर दे तुम्हें एक दिन ऐसा छोटा सा प्रयोग करो कि एक हफ़ते तक अपने दाहिने हाथ को ऐसा ही लटका के रहना इसको उपर नहीं करना, नीचे नहीं करना, हिलाना नहीं बस ऐसा ही लटका के रखना तो तुम्हारे दाहिने हाथ में सूजन आ जाएगी पूरे में क्यों? तुमने काम नहीं लिया उस हाथ से इसलिए वो सूजन आ गई हूँ ऐसे ही तुम पैर तुम एक हफ़ते के लिए विस्टर पर लेट जाओ पैर बिलकुल मत चलाओ हिलाओ नहीं दुलाओ नहीं तुम्हारे पैर सूज जाएंगे फिर पैर से चल नहीं पाओ गए ऐसे ही तुम विस्टर पर लेट जाओ अपनी पीट को बिलकुल हिलाओ दुलाओ मत एक ही पोजीशन ने जैसे लेटे हो वैसे ही लेटे रहो तो तुमारी पीट में बड़े बड़े फोड़े हो जाएगे बैड सोर हो जाएगे क्यों होता है ये सब शरीर का कोई भी हिस्ता अगर हमने बेकार किया उस्ते कोई काम नहीं लिया तो वो सूजन आती है या तो उसमें स्विलिंग आती है या तो वो बेकार होता या तो उसमें जंग लगती अब हम सोचें कि जितनी देर हम टीवी देख रहे हैं उतनी देर हमारा हाइपोसलेमस काम नहीं कर रहा हमारा मैडुला काम नहीं कर रहा तो उसमें भी सूजन आ जाएगी और उसमें अगर सूजन आई तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी तुमके कैंसर भी हो सकता हो सकता है तुमारा वो हिस्सा काच कर निकालना पड़ेगी और तब तुमारी जिन्लगी नरख हो जाएगी तो तुमने शुरू में तो मजे मजे में टीवी देखा लेकिन पता चला उससे तो गंबीर बीमारी हो गए और तुमको मैं एक बात और बताता हूँ टेलिवीजन जब चलता है तो उसमें से बहुत ही खतरना किरने निकलती है तुमने सूरज को उगते हुए देखा सूरज में से किरने निकलती है लेकिन दुपहर के अगर बारे बज़े हो तो सूरज की तरफ आख करके देख सकते है नहीं देख सकते क्यों क्योंकि उछकी किरने इतनी तेज होती है कि आख जलने लगती है जिस तरह से सूरज में से किरने निकलती है और आखों को जला सकती है वैसी ही किरने टेलिविजन में से भी निकलती और वो भी तुमारी आँखों को जला सकती जो किरने सूरच की रोशनी से निकलती है वो टेलिविजन से भी निकलती और टेलिविजन से निकलने वाली किरने भी तुमारी आँखों को जला सकती और तब तुमारी आँखें खराब हो सकती है फिर हो सकता है तुमको दिखना कम हो जाए तुमको चश्मा लगाना पड़े तुमको आँखों में दर्द होने लगे तुमारे दिमास में भी दर्द होने लगे लगातार टीवी देखने से एक बहुत खतरना किसम का दर्द होता उसको कहते हैं माईग्रेन माईग्रेन ऐसा दर्द है जो आधे हिस्से में होता कभी भी राइट लेस्ट में होगा या लेस्ट पोर्शन में होगा कहीं भी हो सकता और माईग्रेन में एक बार फशे तो आजानी से इसका इलाज भी नहीं हो एक और बड़ी संकट है टेलिविजन की कि जब हम सब लोग टेलिविजन देखते हैं तो आँखें फार फार कर देखते हैं एक मिनिट के लिए भी हम हमारी पलक नहीं जपकाते आँखें फार फार के टीवी देखते रहते तुमको मालूम है कि हर एक सेकेंड में पलग जपतनी चाहिए नहीं तो आँखें खराब हो जाएं एक मिनिट में कम से कम साथ बार हमारी पलग जपतनी चाहिए एक मिनिट में कम से कम साथ बार आँखें बंदो नी चाहिए खुल नी चाहिए लेकिन हम तो टीवी देखते हैं तो हो सकता आदा आदा घंटे तक आँखें फाड़े फाड़े देखते रहें क्योंकि हमारे मतलब का अगर कोई सीन आता है तो हम भूल भी जाते हैं कि आखें भी हैं हमारी तो तुम तो सत्यानाज कर रहे हो अपनी आखों का इसलिए टीवी देखोगे और ये जो बात मैं समझा रहा हूं समझ के जाना और अपने घर में जाके अपने मां पिताजी को भी समझाना और ये टेलिविजन देखने का शारीरिक नुक्सान है मानिसिक नुक्सान है कमे का नुक्सान है दो दो गंटे तीन तीन गंटे हम टीवी देखते हैं